Radhe Radhe Shree ji ki kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं बेसन का हलवा। ये हलवा देखने में जितना अच्छा लग रहा है उतना ही खाने में बहुत ही स्वादिष्ट बना है और इसे हमने बहुत आसान तरीके से भी बनाया है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। ये हमने एक कटोरी बेसन लिया है, बेसन को हमने छान लिया है। आधा कटोरी चीनी ली है। आप किसी भी कटोरी से एक कटोरी बेसन ले लीजिए, उसी कटोरी से आधा कटोरी चीनी ले लीजिए। अब दोनों को रखते हैं साइड में। ये हमने आठ काजू लिए हैं, आठ बादाम लिए हैं, थोड़ी सी किशमिश ली है। ये हमने छह हरी इलायची ली थी। हरी इलायची को छीलकर उसके बीजे निकाल लिए हैं। आप चाहें तो हरी इलायची का पाउडर भी ले सकते हैं। ये हमने जिस कटोरी से बेसन लिया था उसी कटोरी से आधा कटोरी देसी घी लिया है। गैस को ऑन कर लेंगे। गैस को देखिए मीडियम ही रखेंगे। फ्राई पैन चढ़ा देते हैं। अब हम फ्राई पैन में देसी घी डाल देंगे। आधा बचा लेंगे, इसका बाद में हम यूज़ करेंगे। काजू बादाम को हम फ्राई कर लेते हैं। अब हम इस तरह से दो तीन बार चलाएँगे, इनको ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे। फ्राई करने से इनका फ्लेवर और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। अब एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब इसी में बेसन डाल देंगे। अब बेसन को इस तरह से चलाते हुए भून लेना है कम से कम छह से सात मिनट तक। बेसन को हम जब तक भूनेंगे, जब तक बेसन में अच्छी सी खुशबू ना आने लगे। और देखिए बेसन में अच्छी सी खुशबू भी आने लगी है, ये हल्का हल्का ब्राउन भी हो गया है। तो ये देखिए बेसन को हमने चलाते हुए कम से कम सात मिनट तक अच्छे से भून लिया है। बेसन भुनकर हमारा रेडी हो गया है। अब जिस कटोरी से हमने बेसन लिया था उसी कटोरी से अब हम इसमें पानी डाल देंगे, दो कटोरी। अब पानी डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से आपको दबाते हुए मिक्स करना है, जिससे कि इसमें कोई लम्स वगैरह ना रहे। अब चीनी डाल देंगे इसी में और चीनी डालकर भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब इसी में हरी इलायची पाउडर डालेंगे। तो देखिए इस तरह से आपको मिक्स करना है अच्छे से। तो ये देखिए इसमें गाढ़ापन भी आ गया है।
अब जो बचा हुआ देसी घी था वो अब हम इसमें डाल देंगे। देसी घी डालने से फ्लेवर और भी अच्छा आ जाता है हलवे का और ये नीचे चिपकेगा भी नहीं, तो इसे ऊपर से जरूर डालें आप। अगर आप इस तरह से हलवा बनाएंगे तो आपका बेसन का हलवा बहुत ही परफेक्ट बनेगा और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। अब देसी घी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए हलवा हमारा बनकर रेडी हो गया है। अब हम इसमें ड्राई फ्रूट डाल देंगे जो हमने काट कर रखे थे। अब थोड़े से हम बचा लेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें किशमिश डाल देंगे। किशमिश डालकर अच्छे से चला लेते हैं। ये बेसन का हलवा हमारा बनकर रेडी हो गया है। गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे। अब चलिए सर्व कर लेते हैं। अगर आप इस तरह से बेसन का हलवा बनाएंगे तो आपका बेसन का हलवा बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा और सभी लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। अब हम काजू, बादाम और किशमिश से डेकोरेट कर देंगे। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आती है तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। कमेंट्स करके जरूर बताइए हमारी recipe आपको कैसी लगी।